दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। Uttar Pradesh सहित पांच राज्यों के चुनाव के बाद जो परिस्थितियां राजनीति में पैदा हुई हैं, अगर आप उसको देखें तो ऐसा लगता है कि विपक्षी दलों में सबक लेने का, अपने अपने रास्ते को, अपनी स्ट्रेटजी को, अपनी समझ को करेक्ट करके आगे बढ़ने का कोई खोज पड़ताल नजर नहीं आ रही है। ऐसा लगता है कि सभी पस्त पड़ गए हैं और जो फैसले भी किए जा रहे हैं वो ऐसा लगता है कि वो हताशा में किए जा रहे हैं। पार्टी को बचाने के बजाय नेता अपने को बचा रहे हैं। अब आप देखिए, नतीजों के तत्काल बाद भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने फौरन गुजरात पे, हिमाचल पे, ये तमाम इस तरह के प्रदेशों में जहां भविष्य में चुनाव होने वाले हैं, वहां उन्होंने अपने अलग-अलग ढंग के नेता, अलग-अलग ढंग के संगठक सबको भेज करके और अपना काम शुरू कर दिया। लेकिन जो विपक्षी दल इन चुनाव में पस्त हुए हैं, अगर आप उनका हाल देखिए तो वो किसी अन्य राज्य में जाने के बजाय, हालांकि वो ज्यादातर रीजनल हैं, अगर Congress पार्टी को छोड़ दिया जाए तो, भले वो अपनी राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा बताते हैं, लेकिन उनका बेस रीजनल है। लेकिन रीजनल बेस में भी वो कैसे एक्ट और रिएक्ट कर रहे हैं, ये आपको जानकर ताजुब होगा। अब उदाहरण के तौर पे हम सबसे एक समय की महत्वपूर्ण पार्टी Uttar Pradesh की रही bahujan samaj party से बात शुरू करते हैं। bahujan samaj party की जो सुप्रीमो है, जो प्रदेश की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं कई बार, उन्होंने एक मीटिंग तो बुला ली, लेकिन उस मीटिंग में क्या किया? उस मीटिंग में उन्होंने तमाम कमेटियों को खत्म किया। उन्होंने तीन कोऑर्डिनेटर बना दिए। एक जो है नेशनल कोऑर्डिनेशन कोऑर्डिनेटर जो पहले से थे, उनको उन्होंने और ज्यादा जिम्मेदारियों से लैस किया। वो कौन है? वो हैं आकाश आनंद। आकाश आनंद जो हैं bahujan samaj party की जो सुप्रीमो हैं, उनके भाई के बेटे हैं, परदेश में पढ़े हैं और आकर के bahujan samaj party के लिए काम कर रहे थे पर्दे के पीछे, अब पर्दे के बिल्कुल सामने होंगे। पहले भी वो काम कई बार उन्होंने कुछ प्रदेशों में, पंजाब में, दूसरे और सूबों में काम किया है, लेकिन इस बार उनको Uttar Pradesh की बृहत्तर जिम्मेदारी देने की बात की गई है। तो mayawati जी ने इस चुनाव के बाद संगठन पर ज्यादा ध्यान देने के बजाय उन्होंने परिवार पर ज्यादा ध्यान केंद्रित किया है। यानी सुप्रीमो के बाद यह बिल्कुल साफ है कि अगला सुप्रीमो जो बनेगा वो निश्चित रूप से परिवार का ही बनेगा, क्योंकि नेशनल कोऑर्डिनेटर BSP के लिए बहुत बड़ी पोजीशन है। वहां पर तो वाइस प्रेसिडेंट कभी बन जाता है कोई, लेकिन असल कहानी कोऑर्डिनेटर की है और कोऑर्डिनेटर में आकाश आनंद को बहुत बड़ी जिम्मेदारी देकर यह बिल्कुल ठोस संकेत दिया गया है कि mayawati जी bahujan samaj party में अब उनकी पूरी कोशिश है कि परिवार के तहत ही नेतृत्व रहे। अगर आकाश आनंद ने सचमुच राजनीतिक तौर पे कोई चमत्कार किया, संगठन के स्तर पर कोई बहुत महत्वपूर्ण काम कर दिखाया, तब तो BSP का काडर, BSP के कार्यकर्ता उनको हाथों हाथ लेंगे, उनको एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो जाहिर है BSP जो बहुत बुरी स्थिति में है इस चुनाव के बाद, उसके नेता, उसके कार्यकर्ता टूट रहे हैं, बिखर रहे हैं, पार्टी बर्बाद हो रही है, मुझे लगता है तब वो और बर्बाद होगी अगर आकाश आनंद से कोई ऐसी उसको आशा पूरी नहीं होती दिखाई देती जिसकी बात सोची अभी जा रही है। तो ये हुई दोस्तों bahujan samaj party की बात। अब आप देखिए दूसरी जो बहुत महत्वपूर्ण पार्टी Uttar Pradesh की है वो कौन सी है? samajwadi party. इसके भी नेता कई बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, मुलायम सिंह यादव, akhilesh yadav. तो ये जो पार्टी है दूसरे नंबर की पार्टी बनी है, 111 सीटें आई हैं टोटल। अगर अलायंस को देखा जाए तो 125 पहुंचती है। लेकिन चुनाव के बाद इस पार्टी ने क्या किया? भारतीय जनता पार्टी ने तो गुजरात से लेकर हरि और हिमाचल तक हर जगह उन्होंने घोड़े दौड़ा दिए। जहां जहां उनको अगला चुनाव लड़ना है हर जगह उसके कार्यकर्ता फैल गए हैं, उसके नेता भी जा रहे हैं। लेकिन ये क्या कर रहे हैं? ये लखनऊ में ही बैठकर सारी रणनीति आगे की बनाई जा रही है और पार्टी में नेताओं और कार्यकर्ताओं को दूर दराज भेजने, संगठन का विस्तार करने के बजाय पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उन्होंने प्रतिपक्ष के नेता का पद भी स्वयं ग्रहण कर लिया है। यानी एक पद नहीं, दो दो पद। akhilesh yadav के पास अब राष्ट्रीय अध्यक्ष का भी पद होगा और विधानसभा में वह प्रतिपक्ष के नेता भी होंगे। क्या एक पद से पार्टी पर कंट्रोल, पार्टी पर नियंत्रण रखना मुश्किल हो रहा था कि दो दो पद? आखिर क्यों?
नरेंद्र modi से ज़्यादा ताकतवर, ज़्यादा प्रभावशाली तो कोई नेता नहीं है फ़िलहाल तो राजनीति में। सबसे सक्सेसफुल हैं। लेकिन वो हर चुनाव के बाद अगर वो चाहें तो और ज़्यादा अधिकार ग्रहण कर सकते हैं। Uttar Pradesh के चुनाव के बाद वो चाहते तो कहते, भाई नड्डा साहब आप हट जाओ, अब मैं ही राष्ट्रीय अध्यक्ष रहूँगा। लेकिन उन्होंने तो ऐसा नहीं किया। प्रधानमंत्री हैं तो प्रधानमंत्री ही हैं। उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद तो नहीं हथियाया। और राष्ट्रीय अध्यक्ष जो नड्डा साहब हैं, उनको भी कोई मंत्रालय नहीं मिला सरकार में। वो तो मंत्री हुआ करते थे, बड़े बड़े मंत्री थे modi सरकार में, लेकिन वो केवल संगठन का काम देखते हैं। तो संगठन का काम कितना महत्वपूर्ण है, ये भारतीय जनता पार्टी समझती है या फिर वामपंथी पार्टियाँ समझती हैं। लेकिन akhilesh yadav जी ने संगठन का सबसे बड़ा पद रखते हुए भी उन्होंने प्रतिपक्ष के नेता नेता का पद स्वयं ले लिया। अरे भाई, अपनी पार्टी के किसी नौजवान को, ज़्यादा किसी ऐसे डायनेमिक आदमी को जो दूसरे समाजों से, दूसरे समुदायों से आया हो, दूसरे रीजन से आया हो, पूर्वांचल ने बड़ी सीटें आपको दी हैं। Uttar Pradesh में इस वक्त samajwadi party के पास जो सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस है वो पूर्वांचल से है। आप पूर्वांचल से कोई नेता ले लेते, पूर्वांचल की हिस्सेदारी बढ़ती, लेकिन अध्यक्ष भी akhilesh yadav, प्रतिपक्ष भी, प्रतिपक्ष के नेता भी akhilesh yadav. तो यह हाल है। और पार्टी में अपने चचा जान शिवपाल सिंह यादव को उन्होंने शामिल किया था कुछ समय पहले, साइकिल चुनाव चिन्ह देकर। कहा गया था कि भाई चलो एसोसिएट मेंबर रहेंगे, उनको उन्होंने पार्टी विधायक दल की बैठक में नहीं बुलाई, बुलाया। अब उनको एसोसिएट के रूप में बैठक में बुला रहे थे, उन्होंने जाने से मना कर दिया। तो यादव परिवार में फिर से कलह का दौर शुरू। ये क्या है? ये राजनीति है या नाटक है? ये नियोजित है या प्रायोजित है? कई बार भ्रम होता है कि यह है क्या। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि ये दो बड़ी पार्टियाँ जो Uttar Pradesh केंद्रित हैं, ये चुनाव में हारने के बाद सीखने के बजाय इन्होंने अपनी हार से अपनी हताशा को अपने दिमाग पर, अपने मिजाज पर ओढ़ लिया है। ऐसा लगता है कि हार से इनकी आँखें बंद हो गई हैं, इन्हें कुछ सूझ नहीं रहा है कि हमें आगे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए।
पार्टी को व्यापक बनाने, जन संगठन उनके उनके पार्टी के जन संगठनों को मजबूत करने के बजाय पार्टी पर सिर्फ और सिर्फ अपना, अपने परिवार का केंद्रण, संकेंद्रण, ये जो ट्रेंड है, ये जो रुझान है, मैं समझता हूं कि इन इन लोगों की पार्टियों के लिए भी बहुत मुश्किल, मुश्किल पैदा करता है। भारतीय जनता पार्टी के लिए तो बहुत बढ़िया है। भारतीय जनता पार्टी अपना विस्तार कर रही है, अपनी राजनीति का विस्तार कर रही है, लेकिन वो अपने प्रतिपक्षियों को मरता हुआ देखकर, सिकुड़ता हुआ देखकर, सिमटता हुआ देखकर काफी खुश भी हो रही है। और देश की सबसे बड़ी पार्टी रह चुकी, सबसे पुरानी पार्टी Congress, उसका हाल तो क्या पूछिए। इतनी बड़ी बड़ी बातें की गई चुनाव में Uttar Pradesh के, शिकस्त ऐसी थी कि जो अनप्रेसिडेंटेड कही जाएगी, अनप्रेसिडेंटेड। वोट परसेंटेज ही नहीं गिरा, सीटें भी बहुत कम हो गई गिनाने के लिए, दहाई भी नहीं प्राप्त कर सकी। अब उस पार्टी ने चुनावी शिकस्त के बाद कोई सीरियस एक्सरसाइज करने के बजाय, सीरियस रिव्यू करने के बजाय, उन्होंने एक आध मीटिंग्स की, फिर जी ट्वेंटी थ्री का नाटक शुरू हो गया। अब जी ट्वेंटी थ्री के कुछ नेताओं को मनाने की कोशिश हो रही है कि भाई ठीक है, आपको कहीं ना कहीं से राज्यसभा में भेज दिया जाएगा। तो अगर दो या तीन नेता मान लीजिए पट भी गए, तो क्या पार्टी जो है वो इकट्ठा हो जाएगी? पार्टी में एनर्जी आएगी, पार्टी में गतिशीलता आएगी? गुजरात का चुनाव है, उसकी तैयारी के लिए पार्टी को मजबूत करने के बजाय अब एक नया शिगुफा छोड़ छेड़ा गया है। वो शिगुफा है, अब पता नहीं ये कहां से आया है कि साहब प्रशांत किशोर Congress पार्टी में शामिल होंगे और गुजरात की कमान उनके पास होगी, यानी गुजरात के चुनाव का जो प्रचार है उसके प्रभारी प्रशांत किशोर होंगे। अब ये बात प्रशांत किशोर के खेमे से आई है, क्योंकि प्रशांत किशोर भी किसी राजनीतिक दल से कम नहीं है। कहने के लिए वो चुनाव विश्लेषक, चुनाव सॉरी चुनाव रणनीतिकार हैं, लेकिन वो पार्टियों से कम नहीं है, वो पार्टी की तरह ही काम करते हैं, महत्वाकांक्षा बिल्कुल वैसी ही है। तो प्रशांत किशोर जो हैं, अब वो ये जो प्रचार हुआ है, ये जो खबर ब्रेक हुई है, पता नहीं कहां से हुई है। मैंने Congress पार्टी के तीन नेताओं से आज पूछा, और तीनों महत्वपूर्ण नेता, उसमें एक पार्टी प्रवक्ता थे, एक और प्रमुख नेता थे जो Uttar Pradesh से जुड़े हैं, और एक अन्य केंद्रीय नेता। इन तीनों में किसी को नहीं मालूम है कि गुजरात में प्रशांत किशोर का कोई पार्टी की तरफ से रोल निर्धारित हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन इसको कॉन्ट्रडिक्ट करने के लिए, ऑफिशियली कुछ कहने के लिए शायद कोई तैयार नहीं दिखता। तो क्या यह माना जाए कि कुछ अंदर अंदर चल रहा है जिसको पार्टी अभी बताना नहीं चाहती?
और अगर नहीं चल रहा है तो प्रशांत किशोर जो खेल कर रहे हैं उस खेल के बारे में साफ-साफ पार्टी कह क्यों नहीं रही है? क्या पार्टी में, गुजरात में खासकर पार्टी में नेताओं का अकाल पड़ गया है? इतने सारे नए नेता शामिल कराए गए, हार्दिक पटेल से लेकर और तमाम लोग, कन्हैया कुमार भी आए बिहार से, राष्ट्रीय स्तर के नेता, उनकी भी राष्ट्रीय छवि बनाई गई। तो इतने सारे नेता हैं और जिग्नेश मेवाणी है, तो ऐसे नेताओं, युवा नेता आपके पास है, उनकी क्या भूमिका क्या है? पार्टी हार के बाद ऐसा लगता है जैसे मातम भवन से बाहर नहीं निकल पा रही है। तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं राजनीति के बारे में एक अजीब तरह का एडहाक एडहाक दृष्टिकोण है, तदर्थ दृष्टिकोण है, बिल्कुल तदर्थवादी, कि जैसे चुनाव जब होगा चार महीने पहले उतरेंगे मैदान में, फिर जब चुनाव में हार हो जाएगी तो फिर हम चार साल सोए रहेंगे, हम कोई चुनाव रणनीतिकार खोजेंगे और चुनाव रणनीतिकार अपनी पॉलिटिक्स करेगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी दोस्तों, आप उसकी राजनीति से, उसकी विचारधारा से चाहे जितना डिफर करें, मैं स्वयं डिफर करता हूं, लेकिन यह तो मानना पड़ेगा कि चुनाव हारे वो चाहे चुनाव वो जीते किसी प्रदेश में, वो हर चुनाव के बाद अगले चुनाव का पीछा करती है। उसके नेता, उसके कार्यकर्ता, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का पूरा नेटवर्क अगले चुनाव में जुट जाता है। लेकिन जो विपक्ष है वो ऐसा लगता है कि हर चुनाव के बाद, खासकर जब वो हारता है तो मातम मनाता है और एक मातम घर में अपने को छुपा लेता है। BSP, सपा और Congress की हाल फिलहाल यही दिखाई दे रही है। और सपा की सबसे बुरी स्थिति जो है वो ऐसा लगता है कि परिवार से बाहर नहीं निकल पाएगी। उसके जो सलाहकार हैं एक से एक हैं, उन्होंने राजनीति का ककहरा कहां पढ़ा है सलाहकारों ने, ये कोई नहीं जानता। तो दोस्तों, आज हम यही बात आपके साथ शेयर करना चाहते थे। इन शब्दों के साथ अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।